स्वागत है दोस्तों मेरे चैनल Param Electronics में। तो चलिए आज हम जो हमने लेक्चर सीरीज शुरू की थी जिसमें हम पहला जो सब्जेक्ट स्टडी कर रहे हैं that is basic electronic, और उसका जो पहला चैप्टर है that is semiconductor physics, उसका दूसरा टॉपिक आज हम करने वाले हैं। तो इस दूसरे टॉपिक में भी हम हमारा फोकस जो होगा बेसिकली semiconductor मटेरियल के ऊपर ही आएगा, पर बेसिक जो कंसेप्ट है जो semiconductor के साथ मिलते कोई और मटेरियल्स हैं उनके साथ उनको भी डिस्कस करेंगे, उनकी करैक्टरिस्टिक्स को डिस्कस करेंगे और फिर हम semiconductor के ऊपर आएंगे। क्योंकि देखिए जो हम स्टडी कर रहे हैं बेसिक इलेक्ट्रॉनिक का बात, तो मैंने पहले भी बता चुका है कि इलेक्ट्रॉनिक में semiconductor का बहुत बड़ा रोल है। इलेक्ट्रॉनिक के जितने भी सर्किट्स कह लीजिए उसमें कोई ऐसा सर्किट नहीं है जहां पर semiconductor मटेरियल ना लगा हो। तो आज जो हम टॉपिक करने वाले हैं वो है हमारा बेसिकली इंट्रोडक्शन कह लीजिए, कंपैरिजन कह लीजिए, डिफरेंस कह लीजिए, insulator, conductor and semiconductor. तो इन तीनों चीज़ों में हमने एक तरह से कंपैरिजन और डिफरेंस चेक करना है कि क्या क्या डिफरेंस है। तो मैंने पहले ही लिख के रख लिया है और हम एक एक पॉइंट को डिस्कस करेंगे कि क्या insulator and conductor and semiconductor होते हैं। हालांकि साइंस में आपने आ, पहले थोड़ा सा स्टडी किया लिया होगा insulator एंड Conductor क्या होता है, semiconductor थोड़ा कम स्टडी करते हैं, semiconductor जो हायर क्लास में ज़्यादातर हम आके इसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले पहला पॉइंट ले लेते हैं। सो insulator के बारे में हम इसका एक पैरामीटर डिस्कस करेंगे रेजिस्टेंस का, कि रेजिस्टेंस इन तीनों में कितनी कितनी आती है। जैसा कि थोड़ा सा आपको बता दूं, रेजिस्टेंस किसी करंट को ऑपोजिशन प्रोवाइड करनी वो प्रॉपर्टी होती है किसी भी मैटर की। सो, देखिए इसमें देखा है जो इंसुलेटर्स होते हैं वो किसी करंट को पास ऑन नहीं होने देते, यानी कि उस केस में हाई वैल्यू ऑफ रेजिस्टेंस मिलती है, बहुत ज़्यादा ऑपोजिशन मिलती है। आपने कभी देखा है किसी लकड़ी को कोई करंट को कंडक्ट करे, किसी रबड़ को कंडक्ट करे? ये सारे मटेरियल्स क्या हैं, ये इंसुलेटर्स हैं, ठीक है। conductors के केस में जो रेजिस्टेंस की वैल्यू है बहुत कम होती है, so that is low value of the resistance. So इसमें देखिए Conductor जो बेसिकली इलेक्ट्रिसिटी को ही कंडक्ट करेगा, करंट को ही कंडक्ट करेगा, और तो उसको ही इस्तेमाल करेंगे। जितने घरों पे वायर्स हैं, जितने इलेक्ट्रॉनिक बोर्ड हैं, उसमें अंदर चलता क्या है, चार्ज चलता है, करंट चलता है, तो वो कौन कंडक्ट करेगा, कौन एक जगह से दूसरी जगह इलेक्ट्रिसिटी करंट प्रोवाइड करेगा, वो क्या करेगा, Conductor. सो Conductor की जो रेजिस्टेंस जो ये प्रोवाइड करता है बहुत कम वैल्यू होती है।
Semiconductor, semiconductor के केस में मीडियम वैल्यू आपको जो है रेजिस्टेंस मिलती है, यानी कि कुछ टाइम में ये आपको ज़्यादा रेजिस्टेंस भी मिल सकती है, कुछ टाइम में कम मिल सकती है। semiconductor को अगर आप बहुत कम टेम्परेचर पे रखेंगे तो वो insulator की तरह काम करेगा, यानी कि उस केस में रेजिस्टेंस वैल्यू बहुत ज़्यादा मिलेगी। अगर इसको टेम्परेचर इंक्रीज़ कर दें, ठीक है, हाई टेम्परेचर के केस में, तो जो उसकी रेजिस्टेंस की वैल्यू बहुत कम हो जाती है, ठीक है। सो इस तरह से इसकी टेम्परेचर के ऊपर डिपेंड करती है वैल्यू। Then इसके बाद आता है वैलेंस इलेक्ट्रॉन की बात। कल मैंने जो पिछला लेक्चर था हमारा उसमें हमने डिस्कस किया था कि वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या होता है। मैं फिर से बता दूं कि एटॉमिक स्ट्रक्चर के एकदम मैं लिंक डाल दूंगा, अगर आप एटॉमिक स्ट्रक्चर के बारे में आप जानकारी लेना चाहते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा। तो एटॉमिक स्ट्रक्चर में एक लास्ट वाली जो शेल होती है, जहाँ पर सबसे दूर जो इलेक्ट्रॉन पड़े होते हैं न्यूक्लियस से, वो होती है वैलेंस शेल, और वो इलेक्ट्रॉन को हम कहते हैं वैलेंस इलेक्ट्रॉन। जिस मटेरियल का वैलेंस इलेक्ट्रॉन की वैल्यू सबसे कम, सॉरी कह लीजिए लूजली अटैच होगा न्यूक्लियस से, वो उतनी जल्दी कंडक्ट कर सकता है, ठीक है। सो जो insulator है बहुत स्ट्रांगली जो है उसको बॉन्ड करके रखता है न्यूक्लियस के साथ वैलेंस इलेक्ट्रॉन को। सो जल्दी से टूटते नहीं हैं, नहीं टूटेंगे तो वो कंडक्शन में आएंगे नहीं, आएंगे नहीं तो वो करंट नहीं कंडक्ट कर सकते। हालांकि कंडक्टर के केस में ये लूजली बाउंड होते हैं, ठीक है। सो लूजली बाउंड है, थोड़ी सी एनर्जी थी वो टूट गया अपने स्ट्रक्चर से, न्यूक्लियस से उसकी बॉन्डिंग टूट गई, तो वो कंडक्शन में आएगा और आपके चार्ज को फर्दर जो है कंडक्ट करने में हेल्प करेगा। इसमें ना ज़्यादा लूज ना ज़्यादा जो स्ट्रॉन्ग, थोड़ी सी एनर्जी देनी पड़ती है फिर टूट जाता है, इससे ज़्यादा देनी पड़ती है। तो ये चीज़ इसमें डिफरेंस है कि अगर बॉन्डिंग की बात करें न्यूक्लियस से बैलेंस इलेक्ट्रॉन की, तो not loosely in the semiconductor. एक आता है फॉरबिडन गैप, अगला पैरामीटर जो हम करने वाले हैं। ये फॉरबिडन गैप थोड़ा सा मैं बता दूं, एक होता है कंडक्शन बैंड, एक होता है वैलेंस बैंड। तो इनके बीच जो होता है वो होता है फॉरबिडन गैप।
देखिए जब वैलेंस इलेक्ट्रॉन यहाँ से जंप करके कंडक्शन बैंड में आएगा तभी कंडक्टिविटी होगी। तो देखिए जिस केस में गैप ज़्यादा होगा कंडक्टिविटी करनी मुश्किल है, जिसमें बिल्कुल ही कम है ही नहीं वो एकदम से थोड़ी एनर्जी लेगा कंडक्शन बैंड में, और कईयों में थोड़ा सा होगा, थोड़ी एनर्जी चाहिए और ऊपर आएगा। तो जो इंसुलेटर्स हैं उसमें गैप बहुत ज़्यादा होता है, ये चीज़ बहुत ज़्यादा होता है। तो जो कंडक्टर हैं उसमें बहुत कम है ही नहीं, बिल्कुल इकट्ठे ऐसे करके थोड़ी सी एनर्जी मिली गया। semiconductor में लेस फॉरबिडन गैप, थोड़ी सी एनर्जी देनी पड़ेगी जिससे वो कंडक्शन बैंड में जाएगा। आगे बात करते हैं कि ज़्यादातर वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं insulator, Conductor और semiconductor में। insulator के केस में एट इलेक्ट्रॉन ज़्यादातर होते हैं, कंडक्टर के केस में एक ही इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन है बेचारा, उसको थोड़ी सी एनर्जी दो वहाँ से डिस्ट्रैक्ट हो जाएगा और कंडक्शन का। semiconductor में हम स्ट्रक्चर पढ़ेंगे, हम जर्मेनियम और सिलिकॉन की मैं अगला लेक्चर उसके ऊपर बनाने वाला हूँ, उसकी स्ट्रक्चर पढ़ेंगे और देखेंगे कि वैलेंस शेल में semiconductor केस में चार इलेक्ट्रॉन होते हैं। सो ये जो चार इलेक्ट्रॉन्स हैं बेसिकली ये वैलेंस शेल में हो गए, थोड़ी सी एनर्जी चाहिए इनको भी डिस्ट्रैक्ट करने के लिए। Then उसके बाद आता है एग्जाम्पल्स, क्या कौन से मटेरियल insulator होते हैं, कौन से कंडक्टर होते हैं और कौन से insulator ओ सॉरी semiconductor होते हैं। insulator के इसमें रबड़, वुड, माइका, सो ये सारे जो insulator मटेरियल होंगे। रबड़ आपने देखा होगा, जो आपका प्लायर्स होता है, प्लास बोलते हैं जिसको, जिसकी कोटिंग होती है, पेचकस, स्क्रू ड्राइवर, उसके ऊपर भी जो है प्लास्टिक का मटेरियल लगा होता है, ठीक है। वुडन को भी insulator की तरह हम इस्तेमाल करते हैं, कई जगहों पर जो है इंसुलेशन चाहिए हमें इलेक्ट्रिसिटी में। और कंडक्टर की बात करें, कॉपर, सिल्वर, गोल्ड etcetera। Gold को सुन के हैरान मत होइए, कंडक्टर और गोल्ड मटेरियल कई ऐसे प्रीमियम इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस है जिसमें इस्तेमाल होता है और वो फर्दर कई फंक्शनिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है। सो ये भी कंडक्टर होते हैं। और semiconductor की बात करें, सिलिकॉन, जर्मेनियम, जो कि हम अगले लेक्चर में डिस्कस करेंगे कि सिलिकॉन जर्मेनियम के क्या स्ट्रक्चर्स हैं और ज़्यादातर इनसे डायोड, आईसी, ट्रांजिस्टर सारे बनते हैं। जो आपकी मार्केट में L E D bulb, L E D tube light आती है, वो semiconductor मटेरियल्स। हालांकि उसमें गैलियम आर्सेनाइड, फॉस्फाइड, इंडियम कई तरह के मिक्सचर चलते हैं, उसमें ये सिलिकॉन जर्मेनियम चलता है क्योंकि ये आ, हम देखेंगे कि आगे जाके कुछ लेक्चर्स उसके ऊपर देखेंगे कि जब इनका होल एंड इलेक्ट्रॉन रिकॉम्बिनेशन होता है, लाइट नहीं इमिट करता, उसमें लाइट एमिट होती है। सो, कोई भी इस लेक्चर में डाउट हो या कोई और जानकारी लेनी हो, कमेंट बॉक्स में प्लीज़ इसके बारे में ज़रूर लिखिए और मेरे इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। Thank you very much.